प्युक्स मेर लेके इस दुनिया ते विच्चर देने अज मेरे नाल इस चर्चा विच मौजूद ने मिजर जनरल चर्ण जी सिंग पनाग जो के जानी मानी शक्सियत है खास करके पंजाब देच ते हिंदुस्तान देच आज असी इन्ना दे जीवन दे तरब्या नू संजा करांगी कि क इस तरह इन्ना ने अपनी जिंदगी नू इस तरह दा खूबसूरत गुल्रस्ता बनाया राग सब्स्वागत करता हो थाटा जिस तरह सी देख्या के बहुत काट्ट जड़े नौच बना है वो फाज दी नौकरी वल जाना अज दा दोर देकर देखी ता पसांद कर दे तू जड़ों पादर दी पोस्टिंग के ते चंगी था हो जानी हो थे चले जाना वापस पिंड जा जाना दूसरा प्राईच मैं काफी चुस्त सी अच्छे नम ब्राउंदे सी तो स्कूल वेचे लोकी फारम पर रहे सी एंड ये दा मैं भी परता अर वाइगरू दी मेरना पास भी हो गया इंट्रव्यू ओधों मेरे फादर जम्मू किश्मीर विच सी गए उन्हों पता भी नहीं सी जब मैं इंट्रव्यू गया चले गए अपने बाबा जी तो साइन करा के लेगे ज़िए इंडेमिनिटी बाउंड होंड है इंट्रव्यू इंट्रव्यू भी लंगे फेर मान बनेया के पाई एंजिनेरिंग या मेडिशन करन दा भी मान सी गा पर करदे हालात देखके एही फैसला होया फादर दा ते मेरा मैं था छोटा सी गा सोड़ा साल दा के बही करदे विच जे मैं एंडेय चला जाओंगा ते जड़ा पढ़ाई दा वो फाइनेंशल ब दो पेना एक प्रासी चोटे तो इस करके एंडेय पहुंच गए अगे गवर्मट ने सानू बड़ी चंगी तिन साल दी ट्रेनिंग देती हैं एंडेय च एक साल देरदोन करना सी आएमेच उते से छे मीन ने क्यूंके उनीसो बाट दी लड़ाई लग गई सानू जल्दी कम और ओ थे जड़ी चीज थी चार चाल सिखे सी ओनू होर रिफाइन कीता गया ठीक सानू जड़ी प्राणे अफसर सी प्राणे जेसियों सी आला कि रैंक इज साधनाव छोटे सी पर साधने बापूद समान सी उन्हाने बड़े चंगे तरीके न आपने तज़रबे सानू पासाउन कीते ए तज़रबे असी देखे कई कुछ हरकतां भी देखियां कुछ चंग ट्रेनिंग ठीक सी चंगियां हरकता नू अब्जाव कर दे गए मारियां नू अपना त्यानच रखिया कि भी एक काम नहीं करने प्राण सब की वाकिए जड़ी नौक्रियां देश सेवा करने स्कौंदी है देश सेवा प्रती जड़ा मंदेवी जज़रा पर दिये बिलकु मेरे जमाना दे निर्वर है उना दी जान मेरे ते निर्वर है जे मैं गल्त जवीज बना ली प्लैन बना ली ते नुकसान बहुत होंदा है एस तरहां सड़ा जड़ा आपस से तालमेल है वो बहुत चंगा होंदा है हुन भी अज 1902 तो देख लो भी बाठ त्रहेट तो किन साल होगे हले भी मेरे जड़े शुरूदे साथी सी के जवान वो पिन्नाच ने जेशियोज उना ना मेरे टेलीफून ते गल हुंदी है जड़ो मौका लगता है उना जाके मिल दी है तो यह बहुत बहुत ही अच्छा ट्रेनिंग ग्राउंड है और जड़ों तुसीं देश सेवा जुटे हों स्वाई देश दे तो उन्हों होर कोई चीज नजरे निया हो तो यानि बहुत अख्यां कटियां सी चिठिया नी पहुंच दियां सी गिया नागा लैंड वे राशन हवाई जहाज था है पैराशूट था है से टाय जानदा सी जे बमार हो जबे डॉक्टर जे कुछ ज्यादा बमार हो जोए सो ए दे विच ए सिर्फ देश पक्ति वास्ते है तनखावा तनखू तब ठीक है जब गजारे जाए गुंदी है पर असी कदे ना तनखावा बारे सोचया जिनने आउंदे सी थोड़े बादे बचा के बाकी खर्च कर लंदे सी और सारा न फिजिकल कम में न हूंदा है कि तो श्रीर अपने आप तन दुरूस्त रहंदा है और हुन वाइगरु दी मेरनाल में हुन बहतर साल दा हो चलिया ते मैं कोई गोली नहीं खांदा ना ब्लड प्रेशर है ना कोलेस्टरॉल है ना यह सिर्फ फॉज दी मैंनू तन दूस्त र नेडियों सामना गीता है महुत कई वर कोड दिलंगी है पर पहले दिन मैं नागालाण चेंबुश हो गया मेरा जेशियों सी दिलीप सिंग और नाल सी ते जदो उन फायर खोलता ते असी अपने तित्र वित्र हो के पोजेशन ले लिया ते जवाभी कारवाई शुरू कर ल थे लड़ाई था महर से गनल के लटान साभ गोडी लगी था नि मैंनों थोड़ जा होइँ नहीं लगी साव नहीं लगी कहने फर तक्रणह कर नौगरी करी जा जिंदगी पार नहीं लगणी यानि ओने मैंनों एक पन्वेय करता कि तू कुछ निं कर सकदा जे ते थे नहीं है ते एंवी फिकर करन दी लोड ही नहीं है मैं मुड़के पिछे अगे के देखिया ही नहीं शिरी लंकाच मैं ब्रिगेड कमांडर सी एक वार आम फैरिंग लड़ाई हो री सी और सानू कोई खबर नहीं सी मैं जाके हेलिकॉप्टर तो थले ले आके उन्हों किया भी पाई थोड़ा जथर लेकार मैं चाल मार के अपने दस्ते देविच शामल हो गया हेलिकॉप्टर फेर उपर चले गया ओधिना उन्हां दब हांसला बहुत बद्या ते यसी उस उत्थे भी फता माँ जेका हासल कर ली तो यह फॉज देश पक्ति यह देश पक्ति नहीं है यंग जिनरेशन है खास करके पंजाब दे मुड़े माल चादमार के देखिए पंजाब दी जड़ी नौजवान पीड़ी है ओ आर्मी वाल जानतों कुत्राउन लगभी है बहुत कट है मेरे खल मुड़े पंजाब देश वले आर्मी परती हो रहे हैं दो गलाने एक तक मैं तकलीफ दे नौकरीज क्यों जावाँ दूसरी गल है कि अपने पंजाब दे बुड़े नौजवान माफ करना नकारा हो गए ने फिजिकल काम बेलकुल छट गए ने जदो आसी छोटे हुंदेशी पेंट दे विच कबड़ी खेलना बड़े बड़े लकड़े मुदकर क अज़कल पेंट था कोई कारवाई हुंदी निया यानि वालीबॉल था मैं वालीबॉल भी हुंदी थी पर वो था छोट छोटे हुंदी वाइस थे खबड़ी खेल दे सी सो अज़कल दा जड़ा यूथ है एक कम करन तुब करता हुंदा है और फिजिकली आपने अपने फेटनी रखे एक वार संग्रूर और नबे परती सी और पूरे पंजाब चमगाये सी अठ नौहजार नौजवान कठा हुए ऐसी तरखाव बदगी सी और जो दस परसेंट भी फिजिकल नहीं पास कर सके लोग का निया चातिया नहीं पूरियां सी किया क्यों कोई डंड नी कडने टोका पहला टोके दी मिशीन चल दी हुंदी सी बावा मिजबूत हो जानिया सी डंगरा दा चारा को तरना है बावा मिजबूत सी चाति फैल जा दा और सुआये मोटर सेकल स्कूटरां तो अर कारां तो एक कम नहीं कर दे अर हुंड नशयांच भी पहगे ने नहीं जिस तरफ जिस तरफ जिए लिकिती नशयां दी की उस दौर्दे वेच भी यूच सी नाजवान सी उन नशयां दे अदी बन जान दी सी जा ऐस तरह दी हुंदे ही निसी होता हुँ साधे पेंड विच एक नशयदार बन दा सिगा शराब त पील नशया पता की नसवार ओं कोई नशया गी है ओनूव बगोदे हुंदे सी बावु चाचा हुंदा सी बावु दुद बेचदा हुंदा सी पेला था उन्नों लोकी पसंदनी कर दे कि बाबु सिंग दूद बेजदा है, दूसरा नस्वार खांदा सी, नस्वार संगदा सी, ओधे करके यह बुरा पै गया सी, नशे हुंदे ही नहीं सी, और लोगी बच्चे भी पढ़ाई च अपना जुटे रहें दे सी, पढ़ाई स्कूल खात्म हो गया, फिर खेता नू चल सीगी ते नशे बिलकुल नहीं सी, तो कुसी पहली पर्दी होई हो, किस रैंक ते तो उनू पर फ़ार्च पर्दी किता गया, मैं चार साल ट्रेनिंग कीती थी, तिन साल एंडिये खड़कवासला, और एक साल करने सी दिरद, उनू छे मीन ने कीती, क्योंके लड़ाई लग पर ओदों 340 रुपे हैं ची तिन तोले सोना आ जाना सी, आउदों जेकर उस तोर देविच देखे, अधे आपके जाहू रहे ना थी तनका बहुत काट हुंदी सी, पचीती रुपे जा पिजार रुपे तक दी तनका हुंदी सी, ति पनाक सब आज जे जड़ा पर्ती हुं आसी इंदेखे छोड़े जे कप्रे हुंदे सी, भाज़ा फाजी बर्दियों रहे थी सी ते साइकल तो स्कूर को नेहीं थे नहीं सी, काफी देळ बाद श्कूटर होने शुरू हुए तो एद आ निकाल हुए हुए ते पैसा थ हुण काफी है पैसा थी पैसे ठी गाट नह मेरा बेटा फॉज है ओवी करनल है ओवी खर्चे पूरी होंदे होदे थोड़ी बच्चत है ज्यादा नहीं करनल सब्सक्राइब भी देखता है कि तुसी किनिया पीडियां तो यह तोडियां बेगाल तीसरी के चौथी पीडिया फॉज दिये फॉज दिनावरी करते हैं मैं जादी सब्सक्राइब पहला मेरे फादर गए सिगे वह पहला स्पाइ परती होए फिर जेसियो रांक ट्रेरिंग गए दिरदून चले गए फिर ओहो अफसर बने उनिसाओ इकतालीच और वो नीसाओ च्याट रिटायर होए मैं उनिसाओ बाठ च्याओ अफसर बनया तो 2000 रेटायर होया, मेरा छोटा प्राद 1908 रेटायर होया, मेरा बेटा फौज चलेगा 1993, वो हुन 20 साल सर्विस कर लिए पनाग सब किन्य साल सर्विस किती है? पनाग सब चर्चा सी जारी रखांगे, ब्रेक तो बाद फिर हाजर होने है, मेरे नालने मेजर जनरल चैन्डी सिंग पनाग, ब्रेक तो बाद फिर तो अड़े रूबर होने है